दोस्तों आज की इस video के अंदर हम इलेक्ट्रिकल इंटरव्यू के अंदर पूछे जाने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे। आज का हमारा जो क्वेश्चन है वो है कि हमारा जो ट्रांसफार्मर होता है, जो इंडस्ट्री के अंदर लगाया जाता है, वो हमारा हमिंग साउंड क्यों करता है। दोस्तों यह क्वेश्चन ज़्यादातर इलेक्ट्रिकल के जो सुपरवाइजर होते हैं या फिर हमारे जो एक्सपीरियंस ले चुके इलेक्ट्रिशियन होते हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है। और दोस्तों इस सवाल का जवाब काफ़ी कम लोगों को ही सही से पता है। तो दोस्तों आज की इस video के अंदर ट्रांसफार्मर हमिंग साउंड क्यों करता है इससे जुड़ी जानकारी दूंगा। इसके अलावा अगर आपसे यह क्वेश्चन इंटरव्यू के अंदर पूछा जाता है तो आपको क्या जवाब देना है। दोस्तों मैं आपको पहले बता दूं कि इसका जो आंसर है इंटरव्यू का वो सिर्फ एक लाइन का है, तो ये video काफी ज्यादा छोटा बनने वाला है। तो video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों हमारा जो ट्रांसफार्मर होता है ये ट्रांसफार्मर हमिंग साउंड क्यों करता है ये पूरा पूरा इसकी वर्किंग पे ही डिपेंड करता है। दोस्तों आपको थोड़ा बेसिक जानकारी ये होगी कि हमारे ट्रांसफार्मर के अंदर एक कोर होती है। कोर का मतलब आप ऐसे समझ सकते हो, इस तरीके की एक पट्टी बनी होती है और ये जो कोर होती है इस कोर के ऊपर ही हमारे वायर को घुमा घुमा के एक वाइंडिंग को बना दिया जाता है और इस वाइंडिंग को ही हम इलेक्ट्रिकल की सप्लाई से जोड़ते हैं। दोस्तों कई लोग इस सवाल का यह जवाब देते हैं कि हमारी जो ट्रांसमिशन लाइन होती है उस ट्रांसमिशन लाइन में भी हमको पता है कि उसमें भी आवाज़ आती है, तो वो जो आवाज़ होती है और हमारे ट्रांसफार्मर की जो आवाज़ होती है वो दोनों एक ही कारण से होती है। पर दोस्तों ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ट्रांसमिशन की आवाज़ अलग कारण से होती है और हमारे ट्रांसफार्मर के अंदर जो हमिंग साउंड आता है वो अलग कारण से आता है। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया कि हमारी जो एक कोर है इस कोर के ऊपर यहाँ पे वाइंडिंग करी हुई है और इसको हमने इलेक्ट्रिकल की सप्लाई से जोड़ दिया जो इनकमिंग की आ रही है। और हम उदाहरण के लिए समझ लेते हैं कि हमारे जो आउटगोइंग की जो वाइंडिंग है वो वाइंडिंग इधर जुड़ी हुई है और इधर हमारे लोड जुड़ा हुआ है, ठीक है। इस तरीके से हमारे ट्रांसफार्मर के अंदर वाइंडिंग हो रही है, हम ऐसा मान लेते हैं। तो दोस्तों अभी तक तो हमने प्राइमरी में सप्लाई दे दी और हमारे ट्रांसफार्मर ने वोल्टेज को चेंज करके आउटपुट में वोल्टेज को निकाल दिया और हमारा लोड चल गया। पर दोस्तों ये सब तो हमको बाहर दिखता है, पर हमारे ट्रांसफार्मर के अंदर वर्किंग कैसे होती है? तो दोस्तों क्या होता है, काफ़ी सिंपल चीज़ है। जैसे मेरे पास में ये कोई कंडक्टर है, कंडक्टर का मतलब हमारे पास में कोई एक ये वायर है, अगर इस वायर को मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल की सप्लाई से जोड़ता हूँ, मतलब इसके अंदर से मैं वोल्टेज और करंट को फ्लो कराता हूँ, तो हमारा जो ये वायर है इस वायर के आजू बाजू यानी आसपास हमारे मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो जाती है। इसके आजू बाजू जो मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो रही है उसका मतलब क्या है? तो दोस्तों हम सभी को पता है हमारे जो मैग्नेट होते हैं, अगर उस मैग्नेट के पास में मैं कोई भी लोहे की चीज़ लाता हूँ या फिर कोई दूसरा मैग्नेट लाता हूँ तो वो आपस में चिपक जाता है, तो हमको उस मैग्नेट से थोड़ी दूरी बना के उस सामान को रखना पड़ता है। तो दोस्तों ऐसा किस वजह से होता है? ऐसा इसलिए होता है कि हमारा जो मैग्नेट होता है उस मैग्नेट के आसपास हमारे मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है। इसी तरीके से दोस्तों हमारा जो कोई वायर है उस वायर से अगर हमारी इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो रही है तो उस वायर के आसपास भी हमारे मैग्नेटिक फील्ड बन जाती है। और ऐसा ही हमारे ट्रांसफार्मर के केस में होता है। हमारे ट्रांसफार्मर के प्राइमरी के अंदर भी हम इलेक्ट्रिकल की सप्लाई जोड़ते हैं और जो वाइंडिंग होती है इस वाइंडिंग के आसपास यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न हो जाती है। और दोस्तों बाद में जो मैग्नेटिक फील्ड उत्पन्न होती है ये हमारी जो एक कोर होती है जो मैंने आपको बताया जिसमें वाइंडिंग करी जाती है, ये मैग्नेटिक फील्ड इस कोर से जुड़ जाती है, मतलब ये दोनों आपस में कनेक्ट हो जाती है और इसको बोलते हैं मैग्नेटिक फ्लक्स। तो दोस्तों आसानी से आप यह समझ सकते हो कि हमारी वाइंडिंग ने जो मैग्नेट को बनाया वो मैग्नेट हमारे इस कोर के अंदर चले गया और ये जो कोर है इस कोर के अंदर हमारा मैग्नेट फ्लो होने लग गया और इस मैग्नेटिक फ्लक्स के फ्लो होने के कारण हमारी जो दूसरी वाइंडिंग है इस दूसरी वाइंडिंग में हमारा करंट और वोल्टेज हमको मिल गया। पर दोस्तों इसी बीच के अंदर हमारे हमिंग साउंड की भी प्रॉब्लम आ जाती है।
ये वर्किंग के बीच में हमारा हमिंग साउंड होता है। तो दोस्तों कब होता है ये हमिंग साउंड? तो दोस्तों ये उस समय होता है जब हमारी जो वाइंडिंग होती है वो वाइंडिंग हमारी मैग्नेटिक फील्ड को बनाती है और हमारी जो कोर होती है वो कोर हमारी मैग्नेटिक फील्ड को आपस में कनेक्ट करती है। इसको और अच्छे से समझने के लिए आपको एक और चीज़ पता होनी चाहिए कि हमारी जो ट्रांसफार्मर की जो कोर होती है वो कोर हमारे ऐसे पतली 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 सीटों से मिलकर बनी होती है। हमको दिखती तो बिल्कुल ऐसे ठोस है पर वो असलियत में ऐसी नहीं होती है। वो क्या होती है दोस्तों, ऐसे पतले पतले पतली सीटों से मिलकर बनी होती है और ये जो पतली पतली सीटें होती है ये आपस में एक दूसरे से इंसुलेटेड होती है। तो दोस्तों जब हमारी मैग्नेटिक फील्ड इस कोर से आके संपर्क में होती है तो हमारी जो ये कोर होती है ये कोर भी हमारी एक तरह की मैग्नेट बन जाती है। और जब ये हमारी कोर मैग्नेट की तरह बिहेव करती है तो हमारी जो ये पतली पतली सीटें आपस में चिपकाई जाती है, उन सीटों के अंदर आपस में वाइब्रेशन होता है। तो दोस्तों हमको यह लगता है ये पतली पतली सीट है इसमें वाइब्रेशन क्यों हो रहा है, क्योंकि हमने तो इसको काफ़ी अच्छे से इंसुलेट करके इसको चिपका दिया है, बिल्कुल अच्छे चिपका दिया। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, जब इसको चिपकाया जाता है तब इसके अंदर कुछ ना कुछ हल्की सी कमी रह ही जाती है, क्योंकि हम सभी को पता है कोई भी वर्क जो होता है वो वर्क हमारा पूरा हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी के साथ नहीं होता है, इसके अंदर हमारा कुछ ना कुछ एयर गैप रह जाता है। और उस गैप के रह जाने के कारण ही जब हमारी कोर में मैग्नेटिक फील्ड आके लिंक होती है और हमारी कोर मैग्नेट की तरह बिहेव करती है तो ये आपस में वाइब्रेट होती है और उस वाइब्रेशन के कारण ही हमारा हमिंग साउंड ट्रांसफार्मर में से आता है। पर दोस्तों जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि इसका जो आंसर होगा वो आंसर सिर्फ एक लाइन का ही होगा, क्योंकि इतना सब कुछ हम इंटरव्यू के अंदर नहीं बता सकते हैं। तो दोस्तों इंटरव्यू के अंदर आपको सिर्फ एक वर्ड बोलना है। अगर आपसे यह पूछा जाए कि ट्रांसफार्मर हमिंग साउंड क्यों देता है तो उस समय आपको बोलना है हमारी ट्रांसफार्मर के अंदर जो कोर होती है तो जब उसको इंसुलेट किया जाता है तो उसके अंदर कुछ ना कुछ हल्की सी बारीकी रह जाती है, उसके अंदर मामूली से एयर गैप रह जाते हैं और उस एयर गैप के हो जाने के कारण जब मैग्नेटिक फील्ड उसके अंदर आके जुड़ती है तो हमारा जो ट्रांसफार्मर है वो ट्रांसफार्मर वाइब्रेट करता है और हमिंग साउंड पैदा करता है। और अगर आप इतना सब कुछ भी नहीं बोलना चाहते, आप चाहते हो कि सिर्फ मैं एक वर्ड बताऊं कि उस वर्ड को बोल के मैं इंटरव्यू को पास कर लूं और हमारा इंप्रेशन भी अच्छा बने, तो आप यह बोल सकते हो कि हमारे ट्रांसफार्मर की जो हमिंग साउंड होती है वो होती है हमारे मैग्नेटो स्ट्रक्शन इफेक्ट के कारण। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपके लिए काफी महत्वपूर्ण सूचना है कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पे आपको काफी अच्छे हिंदी में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे। और दोस्तों आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतने आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं या दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इनको पढ़ते हैं वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए, इसके लिए आप गूगल पे जाकर सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त। और दोस्तों आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज हमें वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।